Welcome to all of you. आज हम पढ़ रहे हैं क्लास थर्ड हिंदी और पाठ नंबर चार। पाठ का नाम है आज हमने भोर देखा, जो कि एक कविता है। अब हम देखेंगे इस कविता में क्या है। चीर कर अंधियारा सहसा धुल गए नभ के किनारे, देखते ही देखते ओझल हुए सारे सितारे। रात जो अंधियारा है वो चीर कर सुबह होने लग गई है। आकाश में जितने भी तारे थे वो सब क्या हो रहे हैं, ओझल हो रहे हैं। बह उठी चंचल हवा, कुछ हो गया अंबर गुलाबी, सामने तरू पे हजारों पक्षियों का शोर देखा। अर्थात सुबह के समय ठंडी ठंडी हवा चल रही है और जो आकाश हमें रात को काला दिख रहा था वह धीरे धीरे गुलाबी होने लगा है। सामने जो पक्षी हैं उनका शोर आ रहा है और पेड़ पे हजारों हरे हरे पत्ते दिख रहे हैं। आज हमने भोर देखा, आज हमने सुबह देखी। पीत साड़ी लाल कुमकुम मैं उषा का रूप देखा, सूर्य का गोला उभरता दृश्य आज अनूप देखा। हमने क्या देखा? हमने देखा कि जो सूरज है वो पीली साड़ी की तरह लाल और पीला दिख रहा है, कुमकुम की तरह उस पर लाली दिख रही है। नाचती चंचल किरण थी, खिलखिलाती सृष्टि सारी, हंस रहे थे भू गगन अब उस घड़ी जिस ओर देखा। उस समय जो सूरज की चंचल किरणें हैं उससे पूरी सृष्टि क्या कर रही थी, खिल रही थी। और भू गगन पे उस वक्त हमने जहाँ भी देखा हमें हर तरफ यही दृश्य दिख रहा था। धूप पर थे ओस के कण मुस्कुराते, अर्थात जो ओस की बूंदें हैं वो क्या थी, वो धूप पर झिलमिला रही थी, मोतियों की तरह दिख रही थी। किरण चंचल सुनहली मोतियों से जगमगाते, और मोतियों की तरह दिखने के कारण हो रहे थे वो क्यों? क्योंकि जब सूरज की किरणें उन पर पड़ रही थी तो मोती के समान चमक रहे थे। उड़ती अलहड़ हवा थी, लाल गाल गुलाब के थे और तितली को चिढ़ाता आज हमने भोर देखा। क्यों? क्योंकि जो गुलाब था वो भी लाल खिल रहा है और तितलियों को भी जल्दी उठना पड़ रहा है, तो तितलियों को चिढ़ाता हुआ हमने आज भोर देखा। झुर्रियों में हंस रहा वट, नीम पीपल झूमते थे। अर्थात वट यानी कि बरगद, नीम और पीपल के जो पेड़ हैं वो झूमते हैं। मस्त हर सिंगार के झोंके हवा को चूमते थे। और जो हर सिंगार का पौधा होता है वो भी क्या कर रहा है, भौर में शीतल हवा के साथ हवा को चूमता हुआ प्रतीत हो रहा है। धूप में नहाए हुए से खेत थे हरियाली गुलाबी, और सरसों बीच हमने नाचता मोर देखा। क्योंकि जैसे जैसे दिन बढ़ रहा है क्या हो रहा है, धूप भी बढ़ती जा रही है, जिससे खेत में हरियाली और गुलाबी फैल रही है। और सरसों के पेड़ में हमने क्या देखा है, सरसों के बीच में नाच नाचता सा मोर देखा, यानी सरसों के खेत में मोर भी नाच रहा है। आज हमने भोर देखा, यानी अर्थात आज हमने सवेरा देखा। Thanks for watching.